आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, आज हम लोग देखेंगे, देखो पिछले में हमने क्या देखा था कि गति के जितने भी समीकरण थे, तीन समीकरण उनको व्युत्पन्न किया था। आज हम लोग उनसे संबंधित प्रश्न करेंगे, पर उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक है हमारे पास, गुरुत्वाधीन गति। इसको हम लोग देख लेते हैं कि होता क्या है मोशन इन ग्रेविटेशन। देखो हम लोग तीन समीकरण पढ़े थे, ठीक है, गति के लिए। पहला क्या था हमारे पास, वेग बराबर प्रारंभिक वेग धन त्वरण गुणित समय था, ठीक है। और दूसरा हमारे पास क्या था, जो चली गई दूरी s थी वो कि, किसके बराबर हो रही थी, प्रारंभिक वेग गुणित समय धन एक बटे दो त्वरण गुणित समय का वर्ग। और तीसरा हमारे पास था कि जो वेग हमको मिल रहा था, ठीक है, अंतिम वेग, वो प्रारंभिक वेग के वर्ग धन दो ए एस यानी कि चली गई दूरी और त्वरण के दुगने के गुणनफल के बराबर था। तो ये जो समीकरण है हमने इसको सरल रेखा में गति के लिए देखा था। ये जो गुरुत्वाधीन गति है ये भी सरल रेखा में गति को ही प्रदर्शित करती है। अब यहाँ पे गुरुत्वाधीन गति का क्या मतलब है, हम लोग किसी वस्तु को, ठीक है, किसी वस्तु को ऊपर की तरफ फेंके या ऊपर से ऊपर की तरफ फेंकते तो क्या होता है, हमेशा नीचे ही आता है वो, किसके वजह से, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के वजह से। जैसे कि हम लोग इस पेन को अगर ऊपर से इस तरह से छोड़ देंगे तो भी ये नीचे ही आएगा, इसको ये तो ऊपर नहीं गया, दाएँ नहीं गया, बाएँ नहीं गया, या फिर इसको इस तरह से ऊपर फेंकेंगे तो भी ये नीचे ही आता है। तो ये जो ऊपर कोई भी वस्तु फेंके, यानी कि ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंके, या हम लोग ऊपर से किसी वस्तु को छोड़ दे ऊर्ध्वाधर, तो भी वो नीचे ही आता है पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण। तो जब वो नीचे आता है तो उस पर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण एक बल लगाता है, जिसकी वजह से त्वरण उत्पन्न होता है जी, जिसको हम लोग गुरुत्वीय त्वरण बोलते हैं, जिसका मान होता है 9.8 मीटर प्रति सेकंड का वर्ग। ये सभी वस्तुओं पे लगाया जाता है पृथ्वी के द्रव्यमान के जो कम या अधिक द्रव्यमान वाली वस्तुएँ होती है, चाहे हम लोग उनको ऊपर फेंके या फिर नीचे की तरफ छोड़ दे ऊर्ध्वाधर, ठीक है। तो देखो इस तरह से अगर हम लोग किसी वस्तु को यहाँ पे मान लेते हैं कि एक बिल्डिंग है, यहाँ पे आप खड़े हो और यहाँ से एक गेंद को आप छोड़ रहे हो, तो ये सीधा ऊर्ध्वाधर इस तरह से छोड़ रहे हो, तो ये गेंद क्या होगा, इस तरह से नीचे गति करते हुए आएगा और पृथ्वी की सतह पे आके रुक जाएगा, ठीक है। तो ये कैसी हो गई, सरल रेखा में गति हो गई। अगर आप इसी गेंद को ऊपर की तरफ फेंकोगे तो ये गेंद इस तरह से ऊपर जाएगा, एक अधिकतम ऊंचाई को प्राप्त करेगा। आपने उसको प्रारंभिक वेग u से फेंका और वो अंतिम वेग v को प्राप्त किया, और यहाँ पे वेग जब उसका शून्य हो जाएगा तब यह क्या होगा, वापस पृथ्वी पे इस तरह से आ जाएगा। तो जब ये नीचे आएगा उस समय या फिर ऊपर जाएगा उस समय ये जो गुरुत्वाकर्षण बल का गुरुत्वीय त्वरण है वह कार्य करता है, जिसका मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड का वर्ग होता है। देखिए ये जो मान है, ठीक है, हमें हर जगह समान नहीं मिलता, पृथ्वी के ध्रुवों पे और भूमध्य रेखा पे इसका मान जो है वह बदलते रहता है। यह पृथ्वी के घूर्णी गति और कुछ अक्षांश और देशांतर पर भी निर्भर करता है, उसके बारे में हम लोग अभी नहीं देखेंगे। इसके बारे में हम लोग मुख्य रूप से जब पढ़ेंगे कि गुरुत्वाकर्षण क्या है, तब हम लोग इसको देखेंगे। तो देखिए, यहाँ पे जब हम लोगों ने इसको फेंका और ये नीचे आया तो उस समय हम लोग क्या करेंगे, ये जो गुरुत्वाकर्षण त्वरण है, जैसे हमारा पहले जो त्वरण था उसको हम लोग धनात्मक और ऋणात्मक ले रहे थे, तो इसमें भी जो गुरुत्वाकर्षण त्वरण होगा वो धनात्मक और ऋणात्मक होगा, यानी कि गुरुत्वीय त्वरण भी धनात्मक और ऋणात्मक होगा। देखो, जब हम लोग इस गेंद को ऊपर की तरफ फेंके तब हम लोग क्या किए, गुरुत्वाकर्षण बल के विपरीत में कार्य किए, उसके विरुद्ध में कार्य किए। तो हम लोग ऊपर फेंकते हैं जब किसी वस्तु को, तो हम लोग गुरुत्वाकर्षण त्वरण का मान ऋणात्मक जी लेंगे। और कोई वस्तु ऊपर से जब हम लोग इसको नीचे की तरफ इस तरफ फेंके, ठीक है, यानी कि छोड़ दिए जब हम लोग, तो ये क्या हुआ कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण की ही तरफ आ रहा था, तो इस जी को हम लोग धनात्मक जी अर्थात गुरुत्वीय त्वरण को धनात्मक लेंगे। तो इसके आधार पे हम लोग इस गति के समीकरण को गुरुत्वाधीन गति के समीकरण में परिवर्तित कर लेंगे। तो ये कैसे होगा, देखिए पहला हमारा समीकरण क्या हो जाएगा, इसमें एक चीज याद रखिएगा, जो हम लोग गुरुत्वाकर्षण त्वरण पढ़ते हैं उसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, ये जो गेंद है उसको ऊपर या फिर नीचे की तरफ ऊर्ध्वाधर फेंक रहे हैं, ठीक है। तो ये पत्थर जो है या फिर जो गेंद है कुछ ना कुछ दूरी तय कर रहा है, दूरी तय कर रहा है मतलब कि जैसे हम लोग इसमें चली गई दूरी एस लिए थे, तो इस चली गई दूरी एस की जगह पे अब हम लोग ऊंचाई लेंगे, क्योंकि ये कुछ ना कुछ ऊंचाई प्राप्त करेगा या फिर नीचे आएगा। तो आप यहाँ कहीं बिल्डिंग पे खड़े हो तो उस बिल्डिंग की जो ऊंचाई होगी वो इस एच को प्रदर्शित करेगी। तो हम लोग चली गई दूरी क्या हो जाएगा, उसको एच से प्रदर्शित करेंगे, और ये जो बिल्डिंग की ऊंचाई है वही इस गेंद के द्वारा चली गई दूरी होगी, तो उसी को ही हम लोग चली गई दूरी एस को एच से प्रदर्शित करेंगे, और जो त्वरण ए होगा उसको हम लोग गुरुत्वीय त्वरण जी से प्रदर्शित करेंगे। तो इसके आधार पे हमारे गति के तीनों समीकरण जो है इस तरह से परिवर्तित होंगे। देखो वेग v तो वही रहेगा, v बराबर u धन, और ये धन ऋण रहेगा क्योंकि हम लोग कब इसको प्रयोग करेंगे, धनात्मक जब कोई वस्तु नीचे की तरफ आ रही है, ऋणात्मक जब कोई वस्तु को हम लोग ऊर्ध्वाधर ऊपर की तरफ फेंके या ऊपर की तरफ जा रही है तब, ठीक है। तो ये हो जाएगा जी टी। और अगर हम लोग दूसरे समीकरण की बात करें तो दूसरा समीकरण कैसे हो जाएगा हमारा, एच चली गई दूरी की जगह में एच रहेगा ऊंचाई, और ये हो जाएगा प्रारंभिक वस्तु की गति समय धन एक बटे दो, और ये धन ऋण रहेगा जी टी का वर्ग। इसी तरह से हम लोग तीसरे समीकरण को भी परिवर्तित कर लेंगे। तो जो तीसरा समीकरण है वो हमें कुछ इस तरह से प्राप्त होगा, ठीक है। ये हो जाएगा v का वर्ग बराबर u का वर्ग धन ऋण दो जी एच। इस तरह से हमें ये तीन समीकरण मिल गए। इन तीन समीकरण की सहायता से और हमारे पास ये जो सरल रेखा में गति के लिए जो समीकरण प्राप्त हुए, इनकी सहायता से हम लोग कुछ प्रश्न हल करके देख लेते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि ये समीकरण जो है हमने जिसको व्युत्पन्न किया वो किस तरह से आया और इसका हम लोग प्रयोग कैसे कैसे और कहाँ पे कर सकते हैं।
तो ये रहा हमारा पहला प्रश्न। इसमें बोला जा रहा है कि एक पिंड जो है वह विराम अवस्था से चलना प्रारंभ करता है, मतलब कि उसका प्रारंभिक वेग u बराबर क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि विराम अवस्था मतलब वो रुका हुआ था, ठीक है, से चलना प्रारंभ करता है। और उसका जो त्वरण दिया है g यानी कि a, उसका मान कितना है, पाँच मीटर प्रति सेकंड का वर्ग है। और बोला जा रहा है कि पचास मीटर प्रति सेकंड का वेग प्राप्त होने पर उसके द्वारा चली गई दूरी अर्थात s का मान निकालना है। तो देखो उसका अंतिम वेग क्या हो जा रहा है, v बराबर पचास मीटर प्रति सेकंड, किस त्वरण पे, a बराबर पाँच मीटर प्रति सेकंड का वर्ग, इस त्वरण पे। अब हम लोग को इसमें निकालना क्या है, चली गई दूरी s, इसका मान क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे हमें u का मान पता है, v का मान पता है, a का मान पता है, s का मान निकालना है। तो हम लोग गति का कौन सा समीकरण यूज कर सकते हैं, हमें इसमें समय की आवश्यकता ही नहीं, तो हम लोग गति के तीसरे समीकरण में जाएंगे जिसका मान होता है v का वर्ग बराबर u, u का वर्ग धन दो ए एस, ठीक है। तो इसमें हम लोग चली गई दूरी s का मान निकाल सकते हैं। तो ये हो जाएगा v का वर्ग बराबर u का वर्ग धन दो ए एस, ठीक है। हमें यहाँ पे चली गई दूरी s का मान जो है वो ज्ञात करना है। तो देखिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, ये जो v का वर्ग है इसका मान हमें कितना दे दिया गया है, पचास मीटर प्रति सेकंड, तो इसका वर्ग कर देंगे। U का मान तो शून्य हो जाएगा, धन दो गुणित त्वरण का मान हमें दे दिया गया है पाँच मीटर प्रति सेकंड है बोल के, ठीक है, प्रति सेकंड का वर्ग, और s का मान हमें निकालना है। तो इसको जब हम लोग वर्ग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पच्चीस सौ हो जाएगा, और इसका मान हमारे पास हो जाएगा दस एस हो जाएगा। और चली गई दूरी है इसका मान हमें निकालना है, तो इस दस को हम लोग इधर पक्षांतर कर देंगे, तो चली गई दूरी s बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस सौ बटे दस हो जाएगा। अब हम लोग इसको थोड़ा हल कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा चली गई दूरी s बराबर, यहाँ से शून्य कट जाएगा तो हमारे पास कितना आ गया, दो सौ पचास मीटर, मतलब कि वह वस्तु कितनी दूर चलेगा, दो सौ पचास मीटर की दूरी वह तय करेगा। तो ये हो गया हमारे प्रश्न का उत्तर। अब हम लोग अपना अगला प्रश्न देख लेते हैं कि उसको कैसे हल करें। ये रहा हमारा दूसरा प्रश्न। इसमें बोला जा रहा है कि विराम अवस्था से प्रारंभ करके कोई वस्तु आठ मीटर प्रति सेकंड के वर्ग के एक समान त्वरण से, किससे, एक समान त्वरण से चलती है। ज्ञात कीजिए एक सौ साठ मीटर प्रति सेकंड का वेग वस्तु कितने समय में प्राप्त करेगी तथा इतने समय में वह कितनी दूरी तय करेगी। तो देखिए हमें यहाँ पे दो चीजें ज्ञात करनी रहेंगी, एक तो समय t का मान क्या होगा, दूसरा चली गई दूरी s का मान जो है वो क्या होगा, ठीक है। हम लोग को यहाँ पे क्या क्या दे दिया गया है, कोई वस्तु जो है, ठीक है, वो चल रही है, उसका एक समान त्वरण ए का मान दे दिया गया है आठ मीटर प्रति सेकंड का वर्ग, और हमें बोला गया है कि जब वो चलती है तो उसका वेग कितना हो जाता है, v बराबर 160 मीटर प्रति सेकंड हो जाता है बोल के, और इन दोनों का मान हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग समय को निकाल लेते हैं, ठीक है। देखिए मान लेते हैं कि कोई वस्तु यहाँ पे है और वह वस्तु इस तरह से चलना शुरू करती है। जब यह विराम में होगा तो u बराबर उसका मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि विराम से वो चलना प्रारंभ कर रही है। फिर जब वो चलती है तो चलने के बाद उसका वेग क्या हो जाता है, v बराबर हमको बोला जा रहा है कि 160 मीटर प्रति सेकंड हो जाता है। और जब u से v में परिवर्तित होता है तो इस समय जो त्वरण a होता है उसका मान 8 मीटर प्रति सेकंड का वर्ग एक समान त्वरण है, इतना वो एक समान त्वरण से आगे बढ़ते जा रहा है। तो ये वस्तु इधर गति कर रहा है तो कुछ समय बाद यहाँ पे आ जाएगा। मान लेते हैं कि ये यहाँ से यहाँ तक आने में समय लिया t, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आने में जो चली गई दूरी होगी, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी उसको हम लोग बोल देते हैं एस दूरी वो चली बोल के। तो इन्हीं सब का हमें मान निकालना है। तो हम लोग यहाँ पे गति के पहले समीकरण से जानते हैं कि जो वेग होता है वो प्रारंभिक वेग धन त्वरण गुणित समय होता है। तो यहाँ से हम लोग समय का मान निकाल सकते हैं। पहले हम लोग को समय निकालना रहेगा तभी तो हम लोग चली गई दूरी निकालेंगे ना, ठीक है। तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, ये जो कितना वेग प्राप्त कर रहा है, 160 मीटर प्रति सेकंड का वेग प्राप्त कर रहा है और विराम से चल रहा है, मतलब कि उसका प्रारंभिक वेग कैसा है, शून्य है, क्योंकि कोई वस्तु रुकी हुई है फिर चलना प्रारंभ कर रही है। फिर हो जाएगा धन त्वरण कितना दे दिया गया है, 8 मीटर प्रति सेकंड का वर्ग गुणित समय। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, 160 बराबर 8 गुणित टी हो जाएगा। समय का मान निकालना है तो 8 को इधर पक्षांतर कर देंगे हम लोग, तो हमें क्या प्राप्त होगा यहाँ पे, टी बराबर 160 बटे आठ। जब हम लोग इसको हल करेंगे तो ये हमें मिलेगा 20 सेकेंड। 20 सेकेंड कैसे मिलेगा, देखो ये मीटर प्रति सेकंड में है और ये मीटर प्रति सेकंड का वर्ग है, तो मीटर प्रति सेकंड मीटर प्रति सेकंड कट जाएगा और सेकंड बटे का बटे में था इसलिए ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और ये एक बार में और ये 20 बार में कट जाएगा तो टी बराबर कितना आ गया, 20 सेकेंड, यानी कि समय का मान हमें मिल गया है। अब हम लोग चली गई दूरी निकालेंगे, तो चली गई दूरी हम लोग द्वितीय समीकरण से भी निकाल सकते हैं, तृतीय से भी निकाल सकते हैं, पर द्वितीय में क्या है हमारे पास, सीधा एस बराबर यू टी धन एक बटे दो ए टी का वर्ग हमें पता है। उसमें क्या है, वी का वर्ग यू का वर्ग हमें करके निकालना पड़ता है, तो ये हमें सरल रहेगा, इसलिए हम लोग इसको प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो चली गई दूरी s बराबर क्या हो जाएगा, u का मान शून्य गुणित यहाँ पे t भी शून्य हो जाएगा क्योंकि इससे गुणा होगा तो, ठीक है। धन एक बटे दो गुणित हम लोग को त्वरण का मान दे दिया गया है आठ मीटर प्रति सेकंड का वर्ग है, ठीक है। समय हम लोग को बीस सेकंड दिया है तो इसका हम लोग वर्ग कर देंगे। अब इसको हल कर लेते हैं तो ये हो जाएगा एक बार में और ये चार बार में कट जाएगा और बीस का वर्ग हमें चार सौ मिलेगा। तो चली गई दूरी s बराबर कितना हो जाएगा, चार गुणित चार सौ। जब हम लोग इसको गुणा कर देंगे तो हमें मिलेगा सोलह सौ मीटर, मतलब कि वस्तु के द्वारा जो चली गई दूरी है कितनी हो जाएगी, सोलह सौ मीटर हो जाएगी। तो ये हो गया हमारे प्रश्न का उत्तर। और साथ ही साथ हमने यहाँ पे समय भी देखा था कि t बराबर कितना था, 20 सेकेंड हमको मिला था। तो इस तरह से हमने दूसरे प्रश्न को भी हल कर लिया। अब हम लोग देख, एक और प्रश्न देख लेते हैं कि उसको किस तरह से हल कर सकते हैं और उसमें गति के समीकरण कैसे प्रयोग होंगे। ये रहा हमारा तीसरा प्रश्न। इसमें बोल रहा है कि एक गेंद एक मीनार अर्थात एक बिल्डिंग की चोटी से 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी गई, यानी कि सीधा ऊपर की ओर फेंकी गई और फेंकने के पाँच सेकंड बाद वह पृथ्वी से टकराती है। फेंके हम लोग, उसके बाद वो नीचे आई, पाँच सेकंड लगा उसको नीचे आने में और पृथ्वी से टकराती है। मीनार की ऊंचाई अर्थात हमें एच का मान निकालना है, ठीक है। यह भी बताइए कि पृथ्वी से टकराते समय गेंद का वेग क्या था बोल के, तो हमें वेग और ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो देखिए इस प्रश्न में हमें क्या क्या दे दिया गया है, हमें प्रारंभिक वेग u का मान कितना दे दिया गया है, 20 मीटर प्रति सेकंड है बोल के, ठीक है। और टाइम का यानी कि समय का मान भी दे दिया गया है, पाँच सेकंड लगा उसको पृथ्वी तक आने में बोल के। तो हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पे एक मीनार है, इस तरह से ये मीनार हो गया। यहाँ से कोई व्यक्ति क्या करता है, इस गेंद को, यहाँ से गेंद को पकड़ता है और उसको सीधा ऊपर की तरफ फेंक देता है। तो ये ऊपर की तरफ जाता है तो उसको यू वेग से फेंकता है, यू बराबर कितना हो गया, 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से। फिर वो कुछ ऊंचाई पे जाता है, उसके बाद वहां से जब उसका अंतिम वेग v बराबर शून्य हो जाता है तो वो क्या होता है, फिर से नीचे आना प्रारंभ करता है। तो इस तरह से वो नीचे आएगा और नीचे आके यहाँ पे पृथ्वी की सतह से टकराएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ से ये जो ऊंचाई है, ठीक है, ये गेंद फेंका गया और यह नीचे आया, तो ये जो बिल्डिंग की ऊंचाई है पृथ्वी की सतह से एच, इसका मान हमें ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग वस्तु को यू वेग से ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, ठीक है। तो ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो अगर हम लोग वेग को धनात्मक मान ले, क्योंकि वेग कैसी राशि है, सदिश राशि है, तो ये वाला वेग धनात्मक हो जाएगा। और जब ये नीचे आएगा, ठीक है, तो नीचे आएगा तो इसी वेग से ही तो वापस नीचे आएगा ना, तो नीचे आएगा तो यहाँ पे यू का मान क्या हो जाएगा, ऋणात्मक 20 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। हमने सिर्फ इसको माना कि हमने जिधर ऊपर की तरफ फेंका वो धनात्मक है, नीचे की तरफ आ रहा है वो ऋणात्मक है, हमने बस इतना ही माना है। तो यहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण g का भी मान आएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे g का मान नहीं दिया है तो हम लोग g का मान मान लेते हैं कि 9.8 मीटर प्रति सेकंड का वर्ग है। हम लोग 10 भी ले सकते हैं क्योंकि कहीं कहीं पे प्रश्न में इसको 10 दिया रहता है। और हम लोग जब इसकी गणना करते हैं तब हम लोग ऊपर में देखें कि गुरुत्वाधीन गति क्या होती है। जब हम लोग गणना करते हैं तो यहाँ पे जो हवा के द्वारा जो घर्षण होता है उसको हम लोग नहीं मानते हैं, यानी कि नहीं लेते हैं, यहाँ पे नगण्य मान के चलते हैं, निग्लिजिबल। उसको हम लोग आगे जब गुरुत्वाकर्षण पढ़ेंगे तब देखेंगे कि कितना लेना है कि नहीं लेना है। अभी हम लोग इसको नगण्य मान के चलेंगे, ठीक है। तो हम लोग को इस ऊंचाई एच को ज्ञात करना है। तो देखिए हम लोग को समय भी पता है और उसका प्रारंभिक वेग भी पता है और अंतिम वेग v का मान हम लोग को निकालना रहेगा जब वह पृथ्वी की सतह से टकराएगा। तो ये गेंद ऊपर गया, फिर वो नीचे आया, ठीक है, सरल रेखा में, यानी कि ऊर्ध्वाधर ऊपर गया और ऊर्ध्वाधर नीचे आया। इसीलिए हमने इसके प्रारंभिक वेग को जब वो नीचे आ रहा है उस समय हमने क्या बोल दिया कि ऋण 20 मीटर प्रति सेकंड है बोल के। और जब ये नीचे की तरफ आ रहा है तो ये जो त्वरण रहेगा वो कैसा हो जाएगा, गुरुत्वीय त्वरण धनात्मक हो जाएगा। तो अब हम लोग इस प्रश्न को हल कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें हम लोग को जो जो मान दिया गया है उसके आधार पे हम लोग मान रखेंगे। तो h बराबर गति का द्वितीय समीकरण यूज करेंगे, ये हो जाएगा यू टी धन एक बटे दो जी टी का वर्ग हो जाएगा, क्योंकि हम लोग को समय का भी मान पता है, प्रारंभिक वेग भी पता है, ठीक है। और ऊंचाई h का मान ज्ञात करना है, ये जो बिल्डिंग h है उसका, ठीक है, यानी कि बिल्डिंग है उसकी ऊंचाई हम लोग को ज्ञात करनी है, जिसको h माने। हम लोग ये ऊपर गया और यहाँ से यहाँ तक कितनी दूरी तय किया इसको नहीं निकाल रहे हैं, इस बिल्डिंग की ऊंचाई हम लोग ज्ञात कर रहे हैं। तो देखिए इसका मान क्या हो जाएगा हमारे पास, ऋण 20 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। तो ऋण 20 गुणित समय का मान कितना है, पाँच सेकंड लगता है उसको यहाँ से यहाँ तक गति करने में, धन एक बटे दो जी का मान हम लोग धनात्मक लेंगे क्योंकि नीचे की तरफ आ रहा है, गुणित नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड का वर्ग गुणित समय यहाँ पे पाँच का वर्ग। अब हम लोग इसको थोड़ा हल कर लेते हैं। तो देखिए चली गई दूरी h यानी कि जो बिल्डिंग की ऊंचाई है वो यहाँ पे हो जाएगा, इसको गुणा करेंगे तो ऋण सौ धन, इसको हम लोग यहाँ से एक बार में और ये हो जाएगा चार दशमलव नौ, तो ये हो गया चार दशमलव नौ गुणित, इसको हम लोग वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस। अब हमारे पास चली गई दूरी h बराबर हो जाएगा ऋण सौ धन, इसको चार दशमलव नौ को पच्चीस से गुणा करेंगे तो ये आता है लगभग एक सौ बाईस दशमलव पाँच। अब हम लोग एक सौ बाईस दशमलव पाँच में क्या करेंगे, सौ को घटा देंगे तो जो चली गई दूरी h है उसका मान हमारे पास आएगा धनात्मक में बाईस दशमलव पाँच मीटर। तो हम लोग को बिल्डिंग की जो ऊंचाई है, ठीक है, मीनार की ऊंचाई, उसका मान कितना मिल गया, बाईस दशमलव पाँच मीटर मिल गया। तो हमने ऊंचाई तो ज्ञात कर ली। अब हम लोग क्या ज्ञात करेंगे यहाँ पे, जो पृथ्वी से ये टकराएगा, ठीक है, ये जो हमारा गेंद है पृथ्वी से टकराएगा उस समय पे v वेग क्या होगा उसको ज्ञात करेंगे। तो इसको हम लोग गति के तृतीय समीकरण से ज्ञात कर सकते हैं। ये क्या होता है, v का वर्ग बराबर u का वर्ग धन हमारे पास हो जाएगा दो जी एस हो जाएगा, ठीक है। और ये s की जगह में क्या हम लोग रख देंगे, h रख देंगे, क्योंकि हम लोग चली गई दूरी h लेंगे जो कि बिल्डिंग की ऊंचाई के बराबर होगी, ठीक है, गेंद उतनी ही दूरी तय करेगा। तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके मान रख लेते हैं, पर उससे पहले देखिए हमें v का मान निकालना है। तो इस v के वर्ग को अगर इधर पक्षांतर करेंगे तो वो वर्गमूल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा v बराबर वर्गमूल, यहाँ पे u का मान कितना था, ऋण 20 मीटर प्रति सेकंड का वर्ग था, तो इसका वर्ग गुणित सॉरी धन ये हो जाएगा दो गुणित, हम लोग g का मान कितना लिए हैं, नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड का वर्ग लिए हैं, ठीक है। और h हमें कितना मिला है, बाईस दशमलव पाँच मीटर, तो ये हो जाएगा बाईस दशमलव पाँच मीटर। अब हम लोग इसको हल कर लेते हैं। तो देखिए v बराबर हमारे पास हो जाएगा वर्गमूल इसका वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा 400 और वर्ग करने पर ऋणात्मक धनात्मक में परिवर्तित हो जाएगा धन। इसका गुणा हम लोग दो, नौ दशमलव आठ और बाईस दशमलव पाँच से करेंगे तो ये हमें मिलेगा चार सौ इकतालीस। इसको अब हम लोग आगे हल कर लेते हैं तो वर्ग v बराबर हो जाएगा वेग v बराबर, इसको हम लोग जोड़ देंगे तो 841 और जो 841 होता है उसका वर्गमूल कितना होता है? उनतीस होता है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे वेग v का मान कितना हो गया? उनतीस मीटर प्रति सेकेंड, यानी कि जो गेंद है वह पृथ्वी से टकराएगा उस समय उसका वेग क्या हो जाएगा? उनतीस मीटर प्रति सेकेंड का वेग हमें प्राप्त होगा जब वह पृथ्वी की सतह से टकराएगा। तो इस तरह से हमने गुरुत्वाधीन गति और गति के तीनों समीकरण का प्रयोग करके कुछ प्रश्न देखे। अब आगे हम लोग अपने अगले टॉपिक को देखेंगे। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।